तारे सितारे वम गरह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और एश्ट्रो गुरुजी बताते हैं आपकी जन्मराशी का हाल मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 22 फरवरी 2024 गुरुवार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शूब ग्रहों की द्रश्टिवा भगवान विश्णू जी की क्रपा से आज 12 में से 7 राशी वालों को भाग्य का भरपूर सांत मिलेगा इन 7 राशीयों में आज है वरशब, मिथुन, करक, कन्या, तुला, मकर और कुम्भ राशी वाले लोग वही अन्य राशी वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत थे आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्यका राशी फल नही नही ज्यानवर धग जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज मागमाश शुकल पक्ष की त्रेवदसी तिथी है गुरुवार का दिन है आज दिन की सुरवात पुष्य नक्षत्र से होगी और करकर आशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुरियो दई प्राता काल 6 बच के 53 मिनिट पर होगा और सुरियास ता साम के 6 बच के 16 मिनिट पर होगा आज राहु काल दो पहर दो बज़े से आरंबो करके अपरान काल 3 बच के 25 मिनिट तक राहु काल रहेगा तो आज राहु काल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय शुरू नहीं करें इस समय अवदी में किसी भी नई वस्तू की खरीदारी करने से भी बचें आज दिसा सूल रहेगा दक्षण दिसा में तो आज के दिन आप दक्षण दिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय आरंब नहीं करें दक्षण दिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावश्यक हो तो अपने इस्ट देवता की सरद्धा पुर्वग पूजा आरादना करके या इस्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाब करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरवस्रेष्ठ अतिस्रेष्ठ महूर्त अवीजीत महूर्त आरंब होगा दोपहर बाराहा बचके बाराहा मिनिट से आरंब हो करके दोपहर बाराहा बचके सत्तावन मिनिट तक सरवस्रेष्ठ वा शुब महूर्त रहेगा इस महुर्त में आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस महुर्त में आप कर सकते हैं तो अब जानी अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाई करना चाहिए जिससे की दिन आपका शुब रहे और कारी छेतर में भी आपको सफलता मिले तो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा मेश राशी वालों को आज भाग्य का साथ मिल रहेगा आज केरियर कारोबार में भी आपको सफलता के योग हैं आपको आज विशे सम्मान प्राप्ती के भी योग हैं और आपके धन में भी व्रत्धी होगी, भोतिक विकास के अच्छे योग ही, आज घुमने फिरने के लिए दिन अच्छा है, कोई शुब सूचना आपको मिलेगी, आज मन आपका प्रसंद रहेगा, और किसी मांगले कारेकरम में संभलित होने का अवसर आपको मिलेगा, आज भाग का साथ 83 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशेशुपा इस प्रकार से है, प्राताहकाल इस्नान करने के पस्चाद तुल्सी के पोधे की पुजा करें, शुद्धगी का दिया जलाएं, दिन आपका शुब रहेगा, अगले राशी है व्रशब, व्रशब रा यदी है तो सफलता के योग बनेंगे और इस्थान परिवर्तन के बारे में आज आप विचार कर सकेंगे, दिन के उत्तरार्द में उलजनों के बावजुद पराकरम में भी व्रद्धी होगी, परिवार में शुब मांगलिक कारी पूर्ण होने के योग है, कारेले में भी आपके अनुकूल वातावरन निर्मित होगा और सभी आपका सहयोग देंगे, आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुब रंग आपका लाल रंग है, आज आपको भाग्य का साथ 85 प्रतिस्यत प्राप्त होगा, आज आपका विशेशुपाई इस प्रकार से है, प्रात उन्राशी वाले लोगों के लिए आज का दिन काफी क्रियेटिव रहेगा, और बहुत समय से रुके हुए काम आपके पूरे होंगे, जो काम आपको सबसे ज़्यादा प्रिये है, आज वही करने का अवसर आपको मिलेगा, आज आपको रिलेक्स करने में काफी मदन मिलेगी और नई योजनाएं भी दिमाग में रहेगी, अपने से सीनियर का सहयोग पाने का प्रयत न करें, आपको लाब होगा, आपकी योजनाएं पूर्ण होगी, आज आपका भाग्यशाली अंक नो है, शुबरंग आपका बादामी रंग है, आज आपको भाग्यकासां 87 प्रतिस प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है, प्राता हकाल इसनान करने के पस्चाथ, पीपल के वरक्ष की पूजा करें, हल्दी चंदन चड़ाएं, परिक्रमा करें, दिन आपका शुब रहेगा, अगले राशी है करक, करक राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, करक राशी वाले लोगों के लिए आज का दिन काफी स्रजनात्मक रहेगा, जो भी काम लगन के साथ करेंगे, उसका फल आपको सकारात्मक रूप में मिलेगा, अधोरे काम आपके पूरे होंगे, महत तो पूर्न चर्चाएं होंगी, औ प्राफी साधी में अपने विचारों के मताबिक माहौल बन जाएगा, आपके साथी भी आपका सहयोग करेंगे, आज दिन आपके लिए काफी खुशनुमा रहेगा, आपके धन में वरत्दी होगी, और भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा, आज आपका भाग्य का साथ अंक करने के पस्चात, भगवान लक्ष्मी नाराण जी की पूजा करें, पिले फल अरपित करें, दिन आपका शुब रहेगा, अगले रासी है सिम्व, सिम्वराशी वालों के अनुसार आज का दिन इस परकार से रहेगा, सिम्वराशी वाले लोगों का दिन काफी बीजी रहने वाला है, और आज आपके लिए धन से जुड़ी योजनाय सफल होगी, धर्म आद्यात्म के मामले में पड़ाई लिखाई के लिए थोड़ा समय निकाल लेंगे, तो आपके लिए वहतर होगा, और कारे छेतर में वरिष्ट अधिकारी आपके काम में थोड़ी बाधा डाल स असी प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है, प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चाथ भगवान राधा करशन जी की पूजा करें, मिश्री का भोगर पित करके तुलसी दल चड़ाएं, दिन आपका शुब रहेगा, अगले राशी है कन् राशी के लोगों की किसमत साथ देगी, और आज आपको आर्थिक मामलों में लाप के प्रबल्योग हैं, आज किसी प्रकार के विवात से आपको बचना चाहिए, सैयम और सावधानी बरतें, आसपास के लोगों से टकराव की नोबत नहीं आए, इस बात का ध्यान रखें, क भाग्य का साथ 83 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं, प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चात, तुल्सी जी के पोधे की पूजा करें, सुद्धगी का दिया जला करके परिक्रमा करें, दिन आपका शुब रहेगा, अगले राशी ह आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज आपको धन लाब के योग हैं, आज का दिन आपके लिए लाब बताई रहेगा, कारी विभार से जुड़े सभी विवाद आज सुलच सकते हैं, नए प्रोजेक्ट पर भी काम शुरू कर सकते हैं, आपको लाब होगा, जमीन जायद के मामले में पारिवारिक और आसपास के लोग कुछ परेशानी पेदा करने की कोशिश करेंगे, इसलिए आज सतर करें, आज आपका भाग्यशाली अंक नो है, शुब रंग आपका आसमानी रंग है, आज आपको भाग्यका साथ 82 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका व ब्रश्चिक राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, ब्रश्चिक राशी वाले लोगों की किस्मत साथ देगी, और आज आपकी आरतिक इस्तिती बहतर होगी, कारेशील रहें, परिवार में सुख, सान्थी और इस्थिरता का आनंद उठाएं, नोक इसाली अंक चार है, शुबरंग आपका पीला रंग है, आज आपको भागी का साथ 86 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशेशुपा इस प्रकार से है, प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चार, भगवान स्री रादा कृष्चन जी की पूजा करें, पीली मिठाई का भूग चड़ाएं, तुलसी दल चड़ाएं, दिन आपका शुब रहेगा, अगली राशी है धनू, धनू राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज का दिन सावधानी और सतरकता का दिन है, बिजनेस के मामले में थोड़ा सा जोकिम उठाएं तो पहचानना आपके हाथ में है, आज आपका भाग्यशाली अंकसाथ है, शुब रंग आपका लाला रंग है, आज आपको भाग्य का साथ 85 प्रतिस्थ प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है, प्रातहकाल इस्नानकन्ने के पश्चाथ, भगवान लड्डू गोपाल की पूजा करें, और मिश्री का भोगर पित करें, दिन आपका शुब रहेगा, अगली राशी है मकर, मकर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, कि आज आर्थिक मामलों में आपको लाप के योग हैं, और आपकी धन से जुड़ी फेसला लेना पड़ेगा, इमानदारी और निरधारित नियमों का ध्यान अवश्य रखें, कई प्रकार के काम एक साथ आने से व्यगरता आपकी बढ़ सकती है, आज सोच समझ करके काम करें, आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुबरंग आपका आसमानी रंग है, आ आज आपको भाग्यकासा 84 प्रतिसत अप्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाय इस प्रकार से है, प्रातहकाल इस्नान करने के पस्चात, पीपल के बरक्ष के पास सुद्धगी का आटे का दिया जलाएं, यथा शक्ती परिक्रमा करें, दिन आपका शुब रहेगा, अगली राशी है कुम्ब, कुम्ब राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, कि आज का दिन सावधानी से व्यतित करने का है, अपने स्वास्थ के प्रति सचेत रहें, मोशम परिवर्तन में शीतोष्ण विकार उत्पन हो सकते हैं, खान पान में लापर अगली राशी है, अगली राशी है मीन, मीन राशी वालों के लिए आज का दिन लाबदायक रहेगा, व्यापार में जोकिम उठाने से आपको नुकसान आज हो सकता है, परेसानियों को धेरियो और अपने म्रदु व्यवहर से सुधार सकेंगे, अपने गुद्धी का प्रयोग करके आप सब कुछ पा सकेंगे, जिसकी आपको अभी तक कमी रही थी, किसी संकट गरस्त व्यक्त प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है, प्रातहकाल इस्नान करने के पस्चात, तुलसी जी के पोदे की चंदन अक्षत के द्वारा पुजन करें, शुद्धगी का दिया जला करके मिसरी का भोगर पीत करें, दिन आपका शुब रहेगा, तो मित्र आशा करता हूँ, कि आपको हमारी यह देनिकराशी फल की जानकारी पसंद आई होगी, यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें, धन्यवाद जैस्री करश्नमित्रों फिर मिलेंगे